एक ऐसा फ़ोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो, अच्छा प्रोसेसर हो, एक अच्छा बैटरी बैकअप हो, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कौन सा फ़ोन लिया जाए। क्या Redmi 13C 5G phone ठीक रहेगा या Realme C65 5G? लिया तो कौन सा फ़ोन लिया जाए, समझ नहीं आ रहा। तो फिर आप सही जगह हैं। मैं इस वीडियो में फुल रिव्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। तो फिर क्यों ना सबसे पहले Redmi 13C 5G फ़ोन की बात की जाए। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक 18 वोल्ट का चार्जर, सी टाइप केबल देखने को मिलती है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी की इस फ़ोन की लुक एंड डिज़ाइन की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन की बैक में हमें ग्लास शाइनिंग बैक बॉडी देखने को मिलती है। लुक वाइज देखने में तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 192 ग्राम्स है। साथ में इस फ़ोन में हमें 8.1 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। ये फ़ोन हैंडी होने के साथ साथ लाइट वेट भी है। कलर कॉम्बिनेशन भी काफ़ी यूनिक है। चलिए इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें I P S L C D panel देखने को मिलता है विद 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट। इस फ़ोन की डिस्प्ले 260 PPI density का resolution 83.7%, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। चलिए अब क्यों ना इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें MediaTek Dimensity 6100 plus processor देखने को मिलता है विद 6 नैनोमीटर चिपसेट, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी इन्हेंस कर देता है। साथ में इस फ़ोन में हमें एंड्रॉयड 13 वर्जन फोर जी बी तक virtual RAM extend memory, side mounted fingerprint sensor, hybrid SIM slot देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। इस फ़ोन में हमें decent audio and speaker performance देखने को मिलती है। चलिए अब एक अच्छे फ़ोन में एक अच्छा कैमरा तो होना ही चाहिए, इसीलिए इस फ़ोन में हमें सिंगल कैमरा सेटअप ही देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा हमें एक ऑक्सिलरी लेंस देखने को मिलता है, जो कि 0.08 मेगापिक्सल का है। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में हमें 5 मेगापिक्सल का selfie camera with 2.0 aperture rate, साथ में इस फ़ोन में हमें LED flash, HDR, night, time lapse mode जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं।
इस फ़ोन का कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। बैक कैमरा परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन की ठीक है, लेकिन सेल्फी कैमरा ने तो मुझे काफ़ी डिसअपॉइंट किया। डे लाइट फोटोग्राफी में भी इस फ़ोन का कैमरा काफ़ी मीडियम परफॉर्मेंस देता है। चलिए, ये तो थे इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स। अब क्यों ना इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन 18 वोल्ट की चार्जिंग सपोर्ट करता है। नॉर्मल यूसेज करें तो काफ़ी डिसेंट सा बैटरी बैकअप है इस फ़ोन का। फुल चार्ज होने में ये phone normally two to three hours तक का टाइम लेता है। थोड़ा हीट इशू भी हमें इस फ़ोन में फेस करना पड़ सकता है। फाइनली इस फ़ोन की प्राइसिंग की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर ट्वेल्व थाउजेंड देखने को मिलता है। तीसरा और आखिरी eight G B RAM and two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर फोर्टीन थाउजेंड देखने को मिलता है। हमें तीनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर वन थाउजेंड क्रेडिट का डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन तीन कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। चलिए, ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। तो फिर अब क्यों ना इस फ़ोन को साइड में रखा जाए और बढ़ा जाए हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि Realme C sixty five five G phone है। इस फ़ोन के बॉक्स में हमें हमारा फ़ोन, कुछ manual guide, SIM ejector, tool kit, एक कवर केस, 15 वोल्ट का चार्जर, सी टैप केबल देखने को मिलती है। यानी कि इस फ़ोन के साथ में तो हमें एक कंप्लीट फ़ोन बॉक्स देखने को मिलता है। तो चलिए फिर अब क्यों ना इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें काफ़ी यूनिक कैमरा डिज़ाइन देखने को मिलता है। इस फ़ोन की बैक में हमें matte finish, scratchless shining back body देखने को मिलती है। चलिए इस फ़ोन के वेट की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन का वेट 190 ग्राम्स है। साथ में इस फ़ोन में हमें 7.9 mm की थिकनेस देखने को मिलती है। फिनिशिंग भी काफ़ी बढ़िया है इस फ़ोन की। इस फ़ोन में हमें I P fifty four rating यानी कि डस्ट एंड स्प्लैश रेसिस्टेंस भी देखने को मिलती है। चलिए इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें I P S L C D panel देखने को मिलता है with one twenty hertz refresh rate. इस प्राइस रेंज में वन ट्वेंटी हर्ट्स का रिफ्रेश रेट वॉज शॉकिंग। इस फ़ोन की डिस्प्ले 264 ppi डेंसिटी का resolution 85.1 percent, screen to body ratio 6.7 inches का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में।
चलिए इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 6300 प्रोसेसर देखने को मिलता है विद 6 नैनोमीटर चिपसेट, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस तो इस फ़ोन में रेडमी के फ़ोन से कई गुना ज़्यादा बढ़िया रहेगी। इस फ़ोन में हमें Android 14 version, side mounted fingerprint sensor, four G B तक virtual RAM extend memory, hybrid SIM slot देखने को मिलता है हमें इस फ़ोन में। ओवरऑल परफॉर्मेंस भी इस फ़ोन की रेडमी के फ़ोन से काफ़ी बढ़िया रहेगी। चलिए इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें सिंगल कैमरा सेटअप ही देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का है विद 1.8 अपर्चर रेट। इस फ़ोन का कैमरा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में हमें 8 मेगापिक्सल का selfie camera with 2.0 aperture rate, साथ में इस फ़ोन में हमें LED flash, HDR, panorama, slow motion, film, tilt shifter, dual video mode, pano, pro video mode जैसे कैमरा फीचर्स देखने को मिलते हैं हमें इस फ़ोन में। इस फ़ोन का भी कैमरा 10x जूम तक सपोर्टेड है। ऑल्दो हमें इन दोनों में 50 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी Realme की फ़ोन की कैमरा परफॉर्मेंस तो काफ़ी बढ़िया है। कैमरा फीचर्स भी हमें Realme के फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं Redmi के फ़ोन से। डे लाइट के साथ नाइट फोटोग्राफी के लिए भी Realme के फ़ोन का कैमरा बेस्ट रहेगा। चलिए इस फ़ोन के बैटरी बैकअप की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। बैटरी बैकअप तो इन दोनों फ़ोनों का नॉर्मली सेम है। ये फ़ोन 15 वोट की चार्जिंग सपोर्ट करता है, यानी कि फ़ोन चार्ज होने में तो टाइम लगेगा। चलिए इस फ़ोन के प्राइस की बात की जाए, जो कि इस फ़ोन में भी हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहले four G B RAM and sixty four G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। दूसरा six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। तीसरा और आखिरी six G B RAM and one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड देखने को मिलता है। हमें तीनों ही वेरिएंट्स पर ऑनलाइन स्टोर्स पर वन थाउजेंड क्रेडिट का डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। ये फ़ोन दो कलर वेरिएंट में अवेलेबल है। चलिए ये तो थे इस फ़ोन के सभी स्पेसिफिकेशंस। अब बात करते हैं कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की, जो कि प्राइस में तो डिफरेंस है। इन दोनों फ़ोनों के वन ट्वेंटी एट जी बी वाले वेरिएंट में वन थाउजेंड का डिफरेंस है। बैटरी बैकअप तो इन दोनों फ़ोनों का सेम है, लेकिन हमें Realme के फ़ोन में एक अट्रैक्टिव लुक, एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर, अच्छी डिस्प्ले परफॉर्मेंस, कैमरा परफॉर्मेंस तो है ही बढ़िया इस फ़ोन की, लेकिन हमें इन दोनों फ़ोनों में ही स्लो चार्जिंग देखने को मिलती है। हमें Realme के फ़ोन में एंड्रॉयड 14 वर्जन देखने को मिलता है। तो फिर अब सोच क्या रहे हो, ये Realme का फ़ोन ही एक allrounder best budget friendly 5G phone रहेगा।